नमस्कार, स्वागत आप सभी का Market Times TV पर। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और हम चर्चा करने जा रहे हैं आज के मौसम के हाल की। चलिए जान लेते हैं कि आज किस राज्य में कहां पर कितनी वर्षा देखने को मिलेगी, कहां पर मौसम विभाग का अलर्ट जारी हुआ है और ठंड को लेकर मौसम विभाग का क्या कहना है। तो आपको बता दें कि आज 24 घंटों के दौरान जम्मू कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, मुजफ्फराबाद और हिमाचल प्रदेश में एक दो स्थानों पर हल्की बारिश होने की संभावना नजर आ रही है। इन भागों में ऊंचाई वाले स्थानों पर बर्फबारी भी हो सकती है। उत्तर पश्चिम, मध्य और पूर्वी भारत के अधिकांश हिस्सों में न्यूनतम तापमान सामान्य से नीचे रहेगा, तो वहीं विदर्भ और ओडिशा के कुछ हिस्सों में शीतलहर की स्थितियां आगे भी जारी रहेंगी। उत्तराखंड, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के कुछ हिस्सों में मध्यम से घना कोहरा छाया रह सकता है। देश में जारी ठंड से अब लोगों को अगले कुछ दिनों में राहत मिलने की उम्मीद है। पहाड़ों पर बर्फबारी के कारण पहाड़ों पर बर्फबारी के कारण मैदानों में बड़ी ठंड में अब राहत मिलने का अनुमान जताया जा रहा है। भारत मौसम विज्ञान विभाग IMD के ताज़ा पूर्वानुमान के अनुसार पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव के कारण जम्मू कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और मुजफ्फराबाद में 9 फरवरी को बर्फबारी और बारिश के आसार नजर आ रहे हैं। तो वहीं हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के भी उत्तरी इलाकों में 9 और 10 फरवरी को बर्फबारी या बारिश देखने को मिल सकती है और इससे ठंड में और इजाफा होने का भी अनुमान जताया गया है। आपको बता दें कि IMD के अनुसार 9 और 10 फरवरी की सुबह पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ और पूर्वी उत्तर प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में घना कोहरा छाए रहने की संभावना भी नजर आ रही है। और इसके अलावा उत्तर पूर्वी भारत में अगले 4-5 दिनों में अधिकतम तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की जाएगी। इससे इस क्षेत्र में ठंड का प्रभाव कम होगा। उत्तर पूर्व में 2 से 4 डिग्री सेल्सियस की कमी दर्ज किए जाने का अनुमान है। ऐसे में अब यहां सर्द हवाएं भी नहीं चलेंगी। हालांकि सोमवार को पंजाब और हरियाणा में ज्यादातर स्थानों पर ठंड का प्रकोप जारी रहा था और न्यूनतम तापमान सामान्य से नीचे दर्ज किया गया था। मौसम विभाग के अधिकारियों ने बताया है कि पंजाब के आदमपुर में तापमान 4.6 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया और यह सबसे ठंडा स्थान रहा था। वहीं अमृतसर में 5.5 डिग्री सेल्सियस, भटिंडा में 5, फरीदकोट में 5.8 डिग्री सेल्सियस और हलवारा में 5.6 डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया था। वहीं जम्मू कश्मीर में ठंड से हल्की राहत मिली है क्योंकि सोमवार को घाटी में न्यूनतम तापमान में थोड़ी वृद्धि हुई थी। हालांकि यह सभी मौसम केंद्रों पर अब भी शून्य डिग्री से नीचे ही रहा है।
अधिकारियों ने बताया है कि जम्मू कश्मीर की ग्रीष्मकालीन राजधानी श्रीनगर में कल रात तापमान शून्य से दो डिग्री सेल्सियस नीचे दर्ज किया गया, जबकि उसकी पिछली रात तापमान शून्य से तीन दशमलव छह डिग्री सेल्सियस नीचे रहा था। कश्मीर में अगले एक सप्ताह तक मौसम शुष्क रहने की उम्मीद नजर आ रही है। तो ये था आज के मौसम का हाल। फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही, कहीं जाइएगा नहीं क्योंकि खबरों का सिलसिला यूं ही बना रहेगा Market Times TV पर।